सब्सक्राइब तो हाथ की हीटिंग पढ़ने की वज़ा से रेडनस और ज्यादा हो जाएगा तो इसलिए पहले इसको बर्फ से या बर्फ के पानी से क्लीन करेंगे फेस को फिर क्लिंजिंग मिल आता है उससे चैरे को साफ करेंगे क्लिंग मिल से हम फेस को क्लीन कर रहे हैं हाथ का स्टेप कैसा होगा यह आप ध्यान से देखें और सीखें हलके हाथों से मसाज करना है और ठंडे पानी से या बर्फ के पानी से मसाज करना है क्योंकि हाथ के मसाज की ठंडे पानी से पोज़ करके अब ओत्री का हम स्क्रब यूज़ कर रहे हैं यह फेस स्क्रब है कभी भी फेस स्क्रब के अत्रिक्त हमें बाडी स्क्रब नहीं यूज़ करना होगा क्योंकि जो फेस स्क्रब है उसके पर्टिकल्स बहुत सौट होते हैं छोटे-छोटे होते हैं स्क्रब हमें हलके हाथों से करना है रब करते हुए करना है में प्रेसर ने देना है ने तो हमारे स्किन डैमेज हो जाएंगे रैडनेस आ जाएंगी इस बात का हमें ध्यान देना है और हो जो मसाज के स्टेप्स हैं रबिंग वाले वो सारे यूज़ होंगे इस समय हलके हाथो का प्रियोग होगा अब ध्यान से देखें और सीखें बहुत आराम से धीरे धीरे करना है वीडियो थोड़ा बहुत बड़ा नहीं हो जाए इसलिए हल्का सा हमने थोड़ा सा फास्ट किया जादा नहीं किया है कान को छोड़ना नहीं है गले को छोड़ना नहीं है और हम ब्यूटी बोन के नीचे तक और बैक अब ठंडे पानी से वाइप की साहता से अच्छे से पूश देंगे पूशने के बाद जब बहुत अच्छे से साफ हो जाए सारे पार्टिकल्स जाड़ देंगे कुछ भी रहना जाए नहीं तो मसाज यह हम करेंगे तो वह रगड़ खाएगा आप मेरी थोड़ी आवाज पर ध्यान नहीं दीजेगा क्योंकि गले में इंटेक्शन से आवाज तो लगा रहे हैं अब हाथ के साहता से भी लगा सकते हो डिटेनी पैक को थोड़ा साथ कुप सुर्थी से लगाना होगा कि यह स्टूडेंट है और सीख रही है आप थोड़ा सा बढ़की लगा थाई है तो थोड़के लगाएंगे और दस से बारा मिनट छोड़ने के बाद आप ठंडे पानी से वाइप कर देंगे ध्यान रहें क पानी और ठंडे पानी को यूज किया दारा अब हम जल लेंगे कि क्योंकि आइली स्कीन है तो कोशिज करेंगे हम जल से ही करें जल से कि आच मिनट मसाज करने के बाद बरप के पान पूंच देंगे इंकार इसके शंचिटीव है और आयी है सेंसिटी और और इस इसकीन परखाऊ हम क्लीनप कीसे करेंगे और इस वीडियो प्लस 3 का यूज किया गया है आपको ये वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तू शेयर करें लाइक करें हमेरे चैनल के लिए नए है तो सबस्राइब करें लाइक आप जो तरच करें ओकी बाइबाइब फिर नहीं ताइख अगले वीडियो में एक नए सब्सक्राइब